नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। 25 करोड़ भारतीय जनता पार्टी और arvindkejriwal के नेता, ये एक खुलासा दिल्ली की कड़कड़ाती ठंड में सियासी पारे को बढ़ा चुका है। दरअसल आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी ने ये बड़ा खुलासा किया है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अब आम आदमी पार्टी के नेताओं को ऑफर दिया जा रहा है। 25 करोड़ रुपए देने की बात एमएलएस को की जा रही है और ऐसे में सवाल ये बन रहा है कि क्या अब ऑपरेशन लोटस या लूटस, जो भी यहां पर कहा जाए, दिल्ली में चलाती हुई BJP नजर आ रही है। पार्टी के इस बड़े दावे के बाद सियासी सरगर्मी तो बढ़ी ही है। सवाल यह है कि arvindkejriwal को जब जांच एजेंसियों की कार्रवाई से डराया नहीं जा सका, जब नेताओं की गिरफ्तारी से कमजोर नहीं किया जा सका, तो अब ये एक नया पैंतरा पार्टी के खिलाफ चला जा रहा है। ये सवाल लगातार बनता हुआ नजर आ रहा है। यहां पर इस पूरे मामले को लेकर आम आदमी पार्टी ने कई बड़े खुलासे किए, जिसके बाद अब सवाल ये बन रहा है कि भारतीय जनता पार्टी पर जो ये गंभीर आरोप केजरीवाल सरकार लगाती हुई नजर आ रही है, इनमें आखिरकार कितनी सच्चाई है? क्योंकि कई घोटालों में फंसती हुई arvindkejriwal की पार्टी जिस तरीके से अब ये बड़े दावे कर रही है, इसके बाद भारतीय जनता पार्टी क्या खामोश रहेगी, जो खुद भ्रष्टाचार जैसे बड़े मामलों में फंसती हुई नजर आ रही है सरकार, अब वो BJP पर आरोप लगा रही है कि उनके नेताओं को खरीदने के लिए ऑफर दिए जा रहे हैं। क्या कुछ ये पूरा मामला है, विस्तार से समझाते हैं। दिल्ली की सत्ता पर काबिज आम आदमी पार्टी ने BJP पर निशाना साधा। आपने दावा किया कि BJP उनकी पार्टी के सात विधायकों से संपर्क में है। अफवाह फैला रहे हैं कि आबकारी नीति मामले में मुख्यमंत्री arvindkejriwal को गिरफ्तार किया जा सकता है और ऐसे में गिरफ्तारी के बाद वैसे भी केजरीवाल की सरकार गिर जाएगी और इसीलिए सात विधायकों को 25 करोड़ रुपए ऑफर किए गए। इसे लेकर मुख्यमंत्री arvindkejriwal ने एक अच्छा खासा पोस्ट शेयर किया है सोशल मीडिया पर और दावा किया कि BJP दिल्ली में आपके विधायकों को तोड़ने की कोशिश कर रही है। पिछले दिनों BJP ने हमारे सात विधायकों से संपर्क किया, कहा कुछ दिन बाद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लेंगे, उसके बाद एमएलएस को तोड़ेंगे। 21 विधायकों से बात हो गई, बाकी बचे हुए सात विधायकों से भी बातचीत चल रही है। 25 करोड़ देने की बात कही गई, BJP के टिकट पर चुनाव लड़ा देंगे, ये भी ऑफर हुआ है। उनका दावा है कि उन्होंने 21 एमएलए से संपर्क किया, लेकिन अभी तक सात विधायकों को तोड़ नहीं पाई और सभी के सभी सात विधायकों ने ऑफर भी ठुकरा दिया है। ऐसे में ये बड़ा खुलासा राजनीति को गर्माता हुआ नजर आ रहा है। arvind kejriwal ने आगे दावा करते हुए ट्वीट कर लिखा है, इसका मतलब किसी शराब घोटाले की जांच के लिए मुझे गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, बल्कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार गिराने के लिए षड्यंत्र रचा जा रहा है। पिछले नौ सालों में हमारी सरकार गिराने के लिए BJP ने कई षड्यंत्र किए, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली और अब हमारे सातों विधायकों को खरीदने की कोशिश की जा रही है, लेकिन सातों विधायक ईमानदार हैं और इसीलिए इस ऑफर को ठुकरा दिया है। तो देखा आपने, क्या यहां पर अब मान लिया जाए कि arvind kejriwal अपने आप को ईमानदार बता रहे हैं और सीधे-सीधे BJP पर इतना बड़ा आरोप लगा रहे हैं। इस आरोप के बाद क्या भारतीय जनता पार्टी खामोश रहेगी या फिर arvind kejriwal के इस पोस्ट पर कोई कड़ी प्रतिक्रिया देती हुई नजर आएगी? देखना काफी अहम रहेगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए NEXT9NEWS।